नमस्कार, पॉलिटिकल बाबा में आपका स्वागत है, मैं हूँ मनुरंजन भारती आज चर्चा करेंगे 2024 के चक्रवियू की मोधी सरकार बनाम नितीश, खरगे और पवार जी हाँ मैं चर्चा कर रहा हूँ नितीश कुमार की, मलिकार जिन खरगे की और शरत पवार की चल तेज है, विपक्ष के कई नेताओं को लगता है कि जो एक जुटता का परीचे है, सम्मूचे विपक्ष ने राजसभाव में दिया या संसद में दिया और जी धंग से पूरा जो संसद का बजट सत्र था, वो नहीं चल पाया, उस एकता को जारी रखने की जवरत है इसके पीछे कई कारण है, इसके पीछे कारण ये है कि इस बार कॉंग्रेस को एक ऐसा अध्यक्ष मिला है, जो की फुल टाइम पॉलिटीशन है, इसके पहले गांधी परिवार के अध्यक्ष होते रहे हैं, सोनिया गांधी को लोग स्विकार करते रहें क्योंकि सोनिया गा परफॉर्मेंस के नाम पे कुछ नहीं है यही वज़ा है कि इस बार कॉंग्रेस को एक गैर गांधी अध्यक्ष के रूप में मिला है मलिकार जुन खर गे और यह ऐसा अध्यक्ष को मिला है जिसने जीवन भर राजनीती करी है असी साल उनकी उमर है सुरू से लेकर के अभी तक वो राजनीती में रहे हैं छोटे अस्तर से लेकर के ब्लॉक लेबल से लेकर के अब कॉंग्रेस अध्यक्ष के नेता बने इस वार 2019 का चुनाव हार गए तो राजसभा में आए राजसभा में अभी विपक्स का नेता है जिसको की कैबिनेट रेंक मिलता है तो इतना लंबा अनुभव है उनका करीब 56 साल का राजनितिक अनुभव है लोग उनकी बात सुनते हैं और उनके साथ जूरे की उमर हो चुकी है उनके पास भी करीब 56 साल का राजनितिक अनुभव है उन्होंने अपनी जीवन में भेड़ सारा चीज देखा है उनको वह सरत्पवार साहब आज तक कोई भी चुनाव नहीं आ रहे हैं ये दो नेता बैठ करके रननीती बना रहे हैं और लोग उनको सु नहीं यह है कि सभी विपक्षी दलों को इकटा करके एक कॉमन प्लेटफॉर्म पर लाना एक कॉमन एजेंडा बनाना क्योंकि विपक्षी दलों के साथ दिक्कत यह है कि वो अलग-अलग राजियों से आते हैं छेत्रीय दल हैं वहां पर कॉंग्रेस उनके खिलाफ नलग हैं और वो सोस्ते भी अलग तरह कीं उनको लगता है कि यदि वो Congress से उन्होंने हाथ मिलाया तो Congress उनको हरप लेगी। लेकिन Congress अब इतनी कहराब श्थिति में है कि अब जो मजुदा जग्स को लगता है कि एक rainbow coalition यदी बनाना है इंद्रिधनूसी एक कोईलिशन यदि बनाना है तो सब को साथ लाना होगा और आपसी अहंकार को छोड़ना होगा ये अहंकार जो है विपक्षी एक्ता में सबसे बरार हो रहा है अब हुआ क्या है कि खर्गे साहब जो है वो नितीश कुमार बिहार के मुख्वंती और तेजश्री आदब से मुला कांग्रेस और आम आदमी पार्टी आमने सामने है पंजाब में भी आमने सामने होगी नितीश और तेजश्री जो है बाम पंति दलों से मिले के नेताओं से मिले भले ही तिरपुरा में कांग्रेस और बाम दल साथ लड़ते हैं लेकिन केरल में एक दूसरे के खिलाफ है और पतनायक से नितीश कुमार और सरत्पवार संपर्ख करेंगे ममता बनर जी और चंसेखर राओ से नितीश कुमार और सरत्पवार बात करेंगे खुद मलिकारजुन खरके ने कहा है कि वो भी ममता बनर जी से वो भी चंसेखर राओ से बात करेंगे साउथ के जो चीफ मिनिस्टर्स हैं जैसे तमिलाडू के स्टालीन है वो कॉंग्रेस के सहयोगी हैं वहाँ पर दोनों सरकार में हैं उनसे भी बात की जा रही है कि वो दक्षिन राजियों के चीफ मिनिस्टर्स से बाचीत करें एक चीफ मिनिस्टर्स का गैर बीजेपी चीफ मिनिस्टर्स का एक अपना गुरूप है जिसकी एक बैठक दिल्ली में होने वाली है जिसकी अगवाई एक तरह से अर्विंद केजिवाल में दिल्ली के मुक्वंति होने के नाते कर रहे हैं उनका एक अलग गुठ है पिछले दिनों सोसल जस्टिस के नाम पर स्टैलिन ने दिल्ली में एक कॉंफरेंस किया था जिसमें की असोग गहलोत और माकी नेता भी सामिल हुए थे तो इन सब को लेकर कि आप कर सकते हैं कि विपक्षी दलों के नेताओं का मिलना जुलना हाल के दिनों में काफी बढ़ा है और विपक्षी दलों के नेताओं ने आपस में काम बाट लिये हैं जगन मोहन रेड़ी जो की आंद्रपरदेश के मुखमंतरी हैं वायसार कॉंग्रेस के उनसे सरत पवार बात करेंगे क्योंकि वह कापी महत्पुर्ण हो जाएंगे लेकिन अनबन जो महराश्ट में हुई थी राहूल गांदी के सावर करके बयान को लेकर के हलाकी बात में एक विपक्ष के मीटिंग में सरत पवार ने राहूल गांदी को कहा था कि वो ऐसे मुद्दों पर बयान देने से बचें जो उनके सहयोगी दलों के लिए बहुत भावनातम है इमोशनल इसू है राहूल गांदी ने कहा था उसके बाद राहूल गांदी की जो है वो सिप्षेना के नेताओं से बाचीत भी हो गई थी अब जो बात आ रही है कि वेनू गोपाल जाएंगे उदभ ठाकरे से मिलेंगे और बाद में राहूल गांदी खुद महराश देंगे और सावर करके मुद्दे पर वो नहीं बोलेंगे ऐसी बात वो कहके आएंगे अब यह कहा जा रहा है कि इस मेहने केंत में विपक्सी दलों के नेताओं की एक बड़ी बैठक होगी दिली में और उसके बाद मुद्दे तैकर के कौमन एजेंडा तैकर के फोकस रिस बाकी देश बहर में इन विपक्सी दलों के नेताओं का दौराज सुरू होगा एक बहुत ही मुश्किल काम है कहा जाता है कि विपक्स के नेताओं को इकठा करना जो है मेधक तौलने के समाने एक को रखेंगे तो दूसरा उचल के बाहर चला जाएगा लेकिन आप यकीन मा में आज इतना ही मनुजन भारती को इजाज़त दीजिए नमस्कार